हेलो एबरिबन स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल ऑनलाइन जीस वाई दिवाकर में कैसे हैं आप सभी लोग आसा है अच्छे होंगे तो अभी तक जो हमारा सेशन चल रहा है करेंट अफियर्स का उसके पार्ट ट्वेंटी चैनल पर ऑनलाइन जीस वाई दिवाकर पर हैं और ये पार्ट ट्वेंटी बन है इसमें कई दिन की चुट्टियां हो गई थी क्योंकि घर में साधी थी इस चकर में हम लोग क्लास कंट्यूनियू नहीं कर पाए जीकिन अब क्लास कंट्यूनियू रहेंगी तो इसमें हम पहला कुश्चन देखते हैं 29 नवंबर 2022 को राष्ट परती द्रोपदी मूर्मू ने किस राज में मुख्य मंत्री स्वास्ता सर्वेच्छन योजना का सुवारम किया मद्यपदेश, उत्तरपदेश, हर्याणा या गोबा इसका सही अप्सन हो जाएगा किस ने शुरू किया है, द्रोपदी मूर्मू, जो कि कौन है, राष्ट पती है बहरत कि इतल जानते होंगे उत्तेश से क्या रखा गया है इसका? तो राज्य के लोगों को निसुल क जांच की सुवधा उपलब्द कराना ही, इसका उत्तेश रखा गया है सत्र नवंबर 2022 को संपन माराष्ट मंतिमंडल की बैठक में राज्ची में स्वतंतता सेनानियों को प्रदत पैंशन राज्ची की 10,000 रुपए से बढ़ा कर कितना करने का नेना लिया गया है 12,000, 15,000, 18,000 या 20,000 उप् इसका सही हो जाएगा डी उप्सन 20,000 इनको बढ़ाने का और ऑप्सन किया गया है डी उप्सन 20,000 सहीन हो जाएगा नेक्सट कहा के मंतिमंडल नहीं फैसलद किया है तो महाराष्ट के ने चलिए नेक्स्ट देखिए बन लाइनल कोश्चन है इनमें ज्यादा डेटेल में जाना नहीं है सिर्फ देखने है वो ही इतना बताएंगे हम 23 नवंबर 2022 को किस राज़े केंद सासित प्रदेश ने एम एमलन एनिमिया उन्मूलन मिसन का सुवारम किया असम, लेच्छदीप, ओडिसा या नागालेंड ओप्सन इसका सही हो जाएगा सी ओप्सन ओडिसा ओडिसा राज़े ने क्या किया है एमलन एनिमिया उन्मिलन मिसन का सुवारम इनों ने किया है ओडिसा राज़े ने 29 नवंबर 2022 को रोड़ वेज ए टिकट पढ़ाली प्रोज़ना का सुवारम कहां किया गया है ए टिकट पढ़ाली लखनव, चंडीगर, कुरुछेत्र या पूणे option इसका सही हो जाएगा, c option चंडीगर इसका, कुरुछेत्र इसका सही हो जाएगा, c option कुरुछेत्र आंसर हो जाएगा, ये टिकट कहां पर सुरू किया गया है, कुरुछेत्र में, अब इजे उपर वाली question में एक मिनट आपको फुल फॉर्म बताना रहेगी, ये पूछा भजा सकता है, य dileK लीजिए, एमरीन की फॉल फॉर्म क्या है, तो एनिमिया मुक्तलक्ष अभयान तो एनिमिया मुक्तलक्ष अभयान, ठीक है, ये इसकी फॉल फॉर्म है, ये पूछे जा सकती है, तो यह आप ध्यान रखेगा, एनिमिया का अर्थ क्या होता है तो यसे सरीर में खून की कमी होना हीमोगलोबिन की संख्या में कमी होना यह एनिमिया का लक्षर माने जाते हैं यह और इसका उद्येस किसे लिए रखा गया जालातर महिलाओ और बच्चों के लिए रखा गया है एनेमिया से प्रूर्ञ किया था नेक्स्ट कुश्चन कि एक दिसम्बर 2022 को बी सीसी आई ने तीन सदस्टी क्रिकेट सलाकर सम्ती का गठन किया इस तीन सदस्टी क्रिकेट सलाकर सम्ती में कौन सामिल नहीं है ठीक है? तो इसमें आप्शन दिये गए मदलाल असोप मलहोतरा जतिर पराजबे या सुलच्छना नायक आप्शन से विजए गए इसका ए आप्शन मदलाल इसमें सामिल नहीं है नेक्स्ट 13 से 30 नवंबर 2022 के मध्या भारती सेना और सिंगापूर सेना के बीच एक दोपच्छी अभ्यास अगनी योद्दा का बारवा संस्क्रण कहां संपन हुआ है गवालियर बरेली महाजन फिल्ड फायरिंग रेंज राइस्तान या फिल्ड फायरिंग रेंज देवलाली उप्षन इसका सई हो जाएगा अज़ टेवलाली में यह है कहां पर यह महराष्ट में है आपका कहां पर महराष्ट में है इस विस इतना ही अभ्यास किया गया जंदा नहीं है इसमें कुछ Doc आश्ट्रा हेंडर 22 से संबंदित निम्ले कतनों में बिचार कीजिए यह भारती सेना और और अस्टेलियाई सेना की टुकडियों के बीच एक दुपच्छी सेने पर से चनव्यास है इसका पहला संसकरण 28 नौवंबर से 11 दिसंबर 2022 के मद्द महाजन फिल्ड फाइरिंग रेंज राजस्तान में किया जा रहा है उप्सन इसके दिये गए है एक एक और दो दो या पिसी में दोनों दिये गए है या फिर दी में कोई नहीं दिया गया है आप्सन इसका सही हो जाएगा C आप्सन एक और दो दोनों ही सही है इसका ऑस्ट्रिय सेना के टुकुडियों के बीच 25 सेने पुरे स्चण अभ्यार है ये भी सही है पहला संजकर 28 नॉम्बर से 11 दिसंबर चलाता कहां पर चलाता राजिस्तान में ये भी आपका सही है किसका ऑ यूएस नेवी सील के बीच एक संयुक्त नॉसेना विशेस बल अभ्यास है ये अभ्यास एक दिसंबर 2022 से गोबा में सुरू हुआ तो इसका आप्सन सही हो जाएगा एक दिया गया है दो दिया गया है एक और दो दोनों एन में से कोई नहीं तो आप्सन सी इसका सही हो निम्न कतनों पर बिचार कीजिए तो ये भाति नॉसेना और ओमान की साही नॉसेना के बीच दो पच्छी सो नॉसेन ने ब्यान है ठीक है ये दो पच्छी सो नॉसेन ने अभ्यास बंगाल की खाड़ी में 19 से 24 नवंबर के मद्य आयो ये तकी हुआ था तो इसके ऑप्शन आपका सही हो जाएगा केबल एक क्योंकि ये बंगाल की खाड़ी में नहीं हुआ था ये ओमान के तट पर हुआ था ठीक है तिसका उप्शन एक सही हो जाएगा नेक्स्ट 21 नवंबर 2022 को किन दो देशों की सेनाओं के बीच 25 संयुक्त प्रसिचन अभ्यास गरोण सकती शुरू हुआ था तो ये भारत ओमान भारत बंगलादेश भारत इंडोनेसिया या भारत इवं फ्रांस सी ओप्शन इसका सही हो जाएगा भारत और इंडोनेसिया की बीचे 26 सही उक्त प्रसिचन अभ्यान गरोण क्या नामें इसका गरोण सुरू हुआ है गरोण सकती ठीक है नेक्स्ट सेख तो सेख अभ्यास हर में हो सकती 2022 से संबंदित निम्न कतनों पर बिचार कीजिए यह भारत और और इंडोनेसिया सेख बीच किया जाने वाला बार सिख प्रसिचन अभ्यास है इसका अविजन 28 नवंबर से 12 दिसंबर 2022 के मद्द किया जा रहा है तो इसके ऑप्षन दिये गए है केबल एक केबल दो एक और दो दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं ऑप्षन इसका सही हो जाएगा आपका केबल दो ऑप्षन सही हो जाएगा क्योंकि भारत और इंडोनेसिय सेना नहीं होगा यह भारत और मलेसिय सेना की बीच में यह किया जा रहा है तो ऑप्षन भी ही सही होगा केबल दो 28 से 30 नवंबर 2022 के मद्या भारती भायू सेना द्वारा भार्शिक संयुक्त मानविय साय था और आपदा रहत अभ्यास समनवय 2022 कहां आयोजित किया गया था ओप्षन दिये गें इसके जोदपुर, पुडे, गवालियन या आगरा ओप्षन सही हो जाएगा इसका, डी ओप्षन इसका सही हो जाएगा, आगरा में इसका समनवय किया गया था कहां पर बायू सेना इस्टेशन आगरा, ठीक है जब आप आगरा आओगे तो देख के जाना हम आगरा के ही है ग्यारा से बारा जनवरी 2023 के मद्दभाती निर्यातक महासंग, FIEO द्वारा कहां पर बैस्यूक निवेशक सम्मिलन लगू, उद्ध्योक निर्यात सम्मिलन आईजित होगा, नई दिल्ली, जैपुर, इंदौर या लखनव, आप्षन इसका सही हो जाएगा, C ओप्षन इंदौर में, लगू, उद्ध्योक, निर्यात, सम्मिलन कहां पर आईजित होगा था, इंदौर में, नेक्स्ट, पांच दिसंबर 2022 को मिलेटास, स्मार्ट, निूट्रेटिव फूड कहां आईजित होगा था, नई दिल्ली, बाराण सी, इंदौर या नाकपुर आउप्षन इसका सही हो जाएगा, एए आउप्षन नई दिल्ली में, इसका आयोजन हुआ था, और इसको उद्ध्योक से क्या था, बाजरा के निर्यात को इसको बढ़ावा देना, इसका उद्ध्योक से रखा गया था, नेक्स्ट, किसने किया था इसका आयोजन, ये भी तो केंदी बाने जेवम उद्ध्यों मंत्री पियूस गोयल ने इसका आयज़न किया था नेक्स्ट मुख्यातिती के रूप में यह आये थे तीन से छे दिसंबर दो हजार बाइस के मद्ध अंतराश्टी यह लुसोफोन महोटसब खां आयज़न किया था नई दिल्ली असम नागालेंड यह गोबा ओप्शन इसका सही हो जाएका डी ओप्शन गोबा में यह आयज़न किया था नाम किया था अंतराश्टी लुसोफोन महोटसब कहां पर आयज़न किया था गोबा में किसके द्वारा किया था विदेश मंत्राल है भारतिय संस्क्रती संबंद परिषद ICCR द्वारा हिया शुरू किया गया था नेक्स्ट लूसोफोन लूसोफोन बर्ड क्या है यह वे देश हैं जो पूर्टगाल को अपनी अधिकार एक भासा के रूप में बोलते हैं या फिर पूर्टगाली द्वारा अपने इस बनाए गए तो यह लूसोफोन का मतलब है नेक्स्ट ये की कुषिन फिर से रिपीट हो गया है चलिए नेक्स्ट जिक चैसे नौ दिसंबर 2022 के मद्ध सीमेंट कंक्रीटो निर्मार सामक्रीप सत्रेवा अंतराष्टी संबिलन 2022 कहां आयजित किया गया है पुड़े राची नई दिल्ली या मुंबई ओप्सन इसका सही हो जाएगा नई दिल्ली कब किया गया था चैसे नौ दिसंबर में यह किया गया था 24 से 25 नवबर 2022 के मद्ध रोगाड़ू में पत्रोद के पर तीसरा बैस्यूक उचिस्तरी मंत्रे इस्तरी है संबिलन 2022 कहां संपन हुआ था दोहा बाली टोक्यो या मसकट ओप्सन इसका सही हो जाएगा डी ओप्सन मसकट में या आयोजन हुआ था संपन कराया गया था क्या था लोगाड़ू पत्रोद पर तीसरा बैस्यूक उचिस्तरी मंत्रे इस्तरी है संबिलन डी ओप्सन इसका इसका बिसा था महामारी नीती से एक स्वास्त कारेकरम तक दा पेंडेमिक AMR फ्रॉम पॉलिशी टू वन हेल्थ एक्षन ये इसके बिशे रखा गया था नेक्स्ट नवंबर दो हजार बाईस में संगाई महुसब का आवेजन किस राज्य में किया गया था मडिपूर नाकरलेन असम या मिजोरम आवेजन कि तितिक अप्ति इसके 21 नवंबर 2022 से लेकर 30 नवंबर 2022 तक लखी गई थी 21 से लेकर 30 नवंबर तक थीम किया थिसका एकता का पर्व फेस्टिबल ओफ वननेस ये इसके थीम लखी गई थी नेक्स्ट अले अहाँ सम्वेश्ट नेक्ट पुश्ट 20 दिसम्बर 2022 को भारतिय राष्टी अंतर से संबर्दन और प्रादिकरन के इनस्पेस ने स्वदेशी सैटलाइट कौन्टम की डिस्टिबूशन ओकेडी उत्पाद को बिक्सित करने के लिए किसके साथ समझो था ग्यापन पर अस्तक्षर किया एडिशन कुएन क्यू लेव या नॉस्ट नेक्नोलोजी या पॉकेट मनी टेक ओप्शन इसका से हो जाएगा बी बी ओप्शन क्यू एन यू लेव्ट के द्वारा के साथ इसने अस्तक्षर किया था किसने किया था भारती राष्टे संबर्दना प्रादिकरन इन स्पेस ने किसके साथ किया है क्यू एन यू लेव्ट के साथ इन्होंने अस्तक्षर किया गया है नेक्स्ट और इसका उद्देश से क्या है तो स्वदेशी सैटलाइट क्वांटम दिस्टिविशन उत्पादों का विकास करना यह उसका उद्देश से रखा गया है इसका महत तो क्या हो जाएगा जब यह दोनों साथ में कालरे करेंगे तो महत हो जाएगा इसका क्वांटम संचार नेटोग इस्तापित होगा क्वांटम सैटलाइज का सन्यूजन किया जाएगा और अंतर महादी भी जुड़ाव हो जाएगा यानि कि जो महादी पर उनमें अच्छे से जुड़ाव रहेगा लिंकेज जुड़ बढ़ जाएगा यह इसका मैत तो बढ़ जाएगा नेक्ट डिजी लोकर ने सरकारी आईडी का ओन डिबाइस संग्राण इस्टोरेज के लिए किस के साथ भागिदारी की है मेटा, फेस्वुक, माइक्रोसॉप्ट, गूगल या आईवी एम के साथ इन्होंने किया है ओप्सन इसका सही हो जाएगा ओप्सन के साथ किस ने किया है डिजी लोकर ने सरकारी आईडी के ओन डिबाइस संग्राण किस के साथ किया है गूगल के साथ किया गया है कब किया गया है 19 दिसंबर 2022 को भागिदारी कहाँ पर किस इस्तान पर की गई थी Google for India 2022 सम्मेलन में इसका भागीदारी निश्यत की गई थी नेक्स्ट इसका मैथ तो क्या हो जाएगा सरकार द्वारा जारी और अधिकर सत्यापन दस्तावेज स्मार्ट फोन पर ही इस्तानी रूप से संग्रेद किये जाएंगे पैन कार्ड से लेकर आधार कार्ड ए आई प्राणा जाएगा एक्स्ट्रा नेक्स्ट 15 दिसंबर 2022 को इरेडा ने राजिस्तान के किस जिले में 1000 मेगावाट के 100 रूज़ा परयूजना के लिए एस जे बी एन ग्रीन एनरजी लिम्टेट के साथ 444.7 करोड रूपई के एतियास से क्रेंट समझोते पर हस्ताक्चर किये जैसलमेर उदैपुल बीकानेर या अजमेर ओप्सन इसका सभी हो जाएगा सी ओप्सन बीकानेर कापर किया गया है समझोता बीकानेर में किया गया ह नेक्स्ट 28 नवब मर 2022 को भारती मानक ब्यूरो बी आईयस ने भारती मानकों को पाठकरम के अविन्य अंग के रूप में सामिल करने हेतु देश के कितने इंजिनिरिंग संस्तानों के साथ समझोता गया आपने स्तफचर किया गया है 2, 4, 5 या 6 ओप्सन इसका सही हो जाएगा D ओप्सन 6 संस्तानों पर इन्होंने समझोता गया अपन स्तक्षर किये गए है 6 कौन कौन से है ये जरूरी है भारती प्रद्रगी की संस्तान मदरास भारती प्रद्रगी संस्तान बी एच्यू माली राष्टी प्रद्रगी की संस्तान जैपूर या भारती प्रद्रगी की संस्तान इंदोर भारती प्रद्रगी संस्तान पटना और राष्टी प्रद्रगी संस्तान त्रिची तो कहा का किया है मदरास, बियाची, जैपूर, इंदौर, पटना और तिर्ची ये छे इंजिनिरिंग संस्ताने जिन पर समझोता ग्यापन अस्तक्चर किये गए हैं नेक्स्ट इसका सही आंसर हो जाएगा उप्शन इसका डी उप्शन सही हो जाएगा 245 245.081 अरब कोरिया इबॉन नेक्स्ट 21 नवब में 2022 को भारत और यूरोपी संग के मद्द किस छेतर में सयोग है तु समझो थास्ता च्रिव हुआ है जलवाई मोडलिंग और क्वांटम प्रद्वगी की सूचना और प्रद्वगी की 12 कराथान या आयूस चिकेट सा के सम्मद में ओप्सन इसका सही हो जाएगा जलवाई मोडलिंग और क्वांटम प्रद्वगी समझो है समझाता है इसमें हुआ है किसके देश में भारत और यूरोपी संग के मत्य हुआ है नेक्स्ट कि 22 नवंबर 2022 को किस देश ने देश की संसदने भारत के साथ युक्त ब्यापा समझाते को मंजूर प्रदान की है जापान ऑस्टेलिया बेटेन यह नौर्वे आप्सन इसका सही हो जाएगा बी आप्सन ऑस्टेलिया ने अपने साथ ब्यापार की मुक्त ब्यापार के सब फ्री ब्यापार नों ने समझाते को मंजूरी प्रदान की गई है नेक्स्ट इससे क्या होगा साज़ेदारी और मजबूत होगी किस के साथ में औस्टिलिया के साथ में नेक्स्ट 21 नवमर 2022 को कतर ने किस देश के साथ दुनिया के सबसे लंबे गैस आप पूर्ती समझोते पर हस्तक्षर किया रूस, चीन, जापान या दच्छर कोरिया उप्सन हो जाएगा बी ऑप्सन चीन के साथ किया है दुनिया से लंबे गैस आप पूर्ती समझोते पर हस्तक्षर किया है किस ने किया है उनक्तर को किया है खतर कहां पे है दोहाँ में है वह यह समझोता कितने बर्सों के लिए किया गया है तो 27 बर्सों के लिए समझोता इन्होंने किया है 29 नवंबर 2022 को टाटा समू ने एरलाइन्स विस्तारा एवं एरलाइन इंडिया के बिलया की गोशना की बिलया के बाद सिंगापूर एरलाइन्स की एर इंडिया में कितनी इस्यदारी होगी 51 परसत उनहंचारत परसत या 26 या 25.1 परसत D options का सही हो जाएगा 25.1 प्रत्सतित की भागिदारी होगी किसकी Singapore Airlines की Air India में भागिदारी रहेगी टाटा समू की कित्ती रहेगी टाटा समू की 51% है कितनी है 51% है Singapore Airlines की 49% है नेक्स्ट गूगल द्वारा AI अपतार स्टार्ट अप ऑल्टर का अद्गरान के लिए कितनी कीमत हदा की गई है 100 मिलियन डॉलर 500 मिलियन डॉलर या 200 मिलियन डॉलर या फिर 500 मिलियन ऑप्सन ये सही हो जाएगा इसका 100 मिलियन डॉलर इसकी कीमत अदा की गई है नेक्स्ट किसके द्वारा की गई है तो ये गूगल द्वारा की गई है और क्यों कि गई है अपने कंटेंट को बैतर बनाने के लिए अन्य कंपनी जासे टिक टॉक के साथ प्रतिस परदा के लिए इन्हों ने ये कीमत दी है 100 मिलियन डॉलर की नेक्स्ट ये कुश्चन फिर से आ गया है 100 मिलियन डॉलर इसका अंसर हो जाएगा ठीक है तो आज के सेसन में सरी पितना ही सेसन के असा लगा ज़रूर बताएं चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें अपने फ्रेंड्स को सेयर करें मिलते हैं नेक्स सेसन में बार 22 लेक अगर आते हैं कल तब तक के लिए धन्यवाद